इस्टुडेंट्स आज के इस वीडियो लेक्चर में आपका स्वागत है आज हम कग्षादस का सप्लिमेंटर रीडर का जो सबसे पहला चेप्टर है दा इनिवेंटर हुग केप्टे इस प्रॉमिस का पार्ट नंबर थ्री पढ़ने जा रहे हैं मैंने इसका पार्ट वन पार इसके पहले जाईए पहले वन और टू को देख करके फिर आप यहाईए मैं आपको इस्टोरी बता दूँ के इट्सन को स्कूल्स निकाला गया घर पर आकर के अपने माता पिता की देख रेक में सिक्षा हासिल किया कई धेर सारे जो है वह मुर्खता पूर्ड कार किये कमपनी में ठारा हुआ था और वह वहाँ पर एक मशीन का भी रिपेर किया उस कमपनी का मैनेजर ने एडिशन को धेर सारे पैसे दिये आगे से हम क्या पढ़ते हैं देखें दो नेक्स इक्स येर्स एडिशन मेड और शीरीज आफ इन्वेंशन्स वन इन्वेंशन फालोड एनदर क्विकली एंड एडिशन और मोर फेम एंड मनी देखें शुडेंट्स बताता है दो नेक्स शिक्स इर्स बताता है अगले छे वर्सों में एडिशन मेड एडिशन ने बनाया और स्रीज आफ इन्वेंशन्स बताता है आविसकारों का एक स्रिंखला बना दिया धेर स आरे अविसकार किये वन इन्वेंशन फालोट एनदर कि विकली एक अविसकार के बाद दूसरा अविसकार बहुत त kijजी से किया आएंड और एडिशन और एडिशन कमाया मोर फेम बहुत अधिक परसिद्धी और मनी और बहुत अधिक धनकमा लिया आगे देखें, in 1877, 1877 में, he was working on a machine, वो एक machine पर कारी कर रहा था That could mean सकना, reproduce, पुनाउत्पन करना, the human wise, जो इंसानी आवाज को, जो मानों की आवाज को दुबारा सुना सकती थी The next year, अगले साल, he actually made one, उसने वास्तों में ऐसे ही machine बना दी It was then, called the talking machine, तब इसे हम बात करने वाली machine कहते थे, we call it the gramophone now, अब हम इसे gramophone कहते है The same year, उसी वर्स, he was invited, पैसी वैसे उसे आमन्तित किया गया, to the white house, white house में in Washington, अमेरिका के, यह बता रहा है कि वाशिंग्टन में, white house जो जगह है वहाँ पर इसको आमन्तित किया गया, that is the name of the house, यह उस मकान का नाम है, उस घर का नाम है, उस विल्डिंग का नाम है, भवन का नाम है, वे है जहाँ, the president of the United States of America यह उस जगह का नाम है, जहां पर उप्त राज अमेरिका के राष्टपती रहते हैं, निवास करते हैं, जैसे हमारे भारत का राष्टपत कहा रहता है, देली में, उस तरह से अमेरिका का राष्टपत कहा रहता है, white house जहां रहता है, उस जगह का नाम है, मकान का नाम है, औ कि एक research किया था इसलिए इसको president के हाथों पुरस्कृत होना था इसलिए इसको बुलाया गया आगे देखें बता रहा है now अब sorry Edison went there to show his new machine Edison अपनी नई machine दिखाने के लिए वहाँ गया to the president राष्टपत को this year made बना दिया him उसे अर्थाति Edison को famous परसिद all over America पूरे अमेरिका में इस machine ने Edison को famous कर दिया now अब he was successful वह एक सफल डेक्ती हो गया and prosperous और अमीर हो गया धनवान हो गया कौन Edison he owes all this to his mother's help and encouragement बता रहा है ओजटू का मतलब वता है किर्थक गोणा वह इन सारे कारियों के पीछे अपनी खुद का मेहनत और अपनी मा की सहायता और उत्साह तथा ये कठीन परिश्रम का परिल्याम मानता था वह मानता था कि मैं खुद work hard किया हूँ मेरी मम्मी ने मुझको उत्साहित किया है इत मैं आज इस मुकाम पर पहुँचा हूँ encouragement and to his own hard work स्वय का कठीन परिश्रम उत्सावर्दन मदद माता की नेक्स देखे students तोड़ा मेरे बुक डार्क है बेतर होगा कि आप अपने पास बुक रख करके बढ़ें और word meaning को भी पहले आप learn करना है In March 1878, March 1878 में he began to work on an electric lamp हुआ एक बिद्दूत बल्ब के उपर कार करना शुरू कर दिया People used candles and eye lamp in those days उन दिनों लोग मुंबत्तियां, candles means मुंबत्तियां होगा and eye lamps मतलब लाल्टेन होगा या दिया का सकते हैं पर योग करते थे या इस्तिमाल करते थे They did not have electric lights उसमें लोगों के पास बिद्दूत बल्ब नहीं था Edison promised, Edison ने वादा किया subject no helping or man of second from past and fitness to give them उन्हें देने के लिए electric lights बिद्दूत बल्ब in two years, दो वर्सों में When he said this, जब Edison ने इस बात को कहा All the scientists loved that team तो सारे बैज्यानिक उसके उपर हसने लगे यहां से They said way कहे that it was impossible कि यह तो असंभव वाली बात है असंभव चीज है, ऐसा नहीं हो सकता है But Edison was not worried at all लेकिन Edison इन चीजों के पीछे इन चीजों के अपरते चींतित नहीं हुआ उन लोगों की बात को सुनकर कि उनकी बातों में नहीं आया He worked harder and harder वह कठिन से परिस्रम से और कठिन परिस्रम करता गया He performed वह किया A thousand, एक हजार experiments में इस परियोग एक बार, दो बार, तीन बार, सो बार नहीं एक हजार बार परियोग किया But all of them failed लेकिन सब के सब में असफल रहा He did not give up hope लेकिन Edison ने अपनी उमीद नहीं छोड़ा Edison ने आसा नहीं छोड़ा फिर देखें Keep my promise to the people बता रहा है कि मुझे जो मैं लोगों से अपने वादा किया हूँ लोगों को अपने बच्चन को जो दिया हूँ उसे अवस्य पूरा करूंगा फिर देखा क्या हुआ He said to himself ऐसा वस्वयम से कहा And world harder still और अभी भी वा कठी परिसरम करना जाई रहा He was racing against time वह समय के बिरुद्ध कारिक कर रहा था At last month में He succeeded वह सफल हो गया In making बनाने में An electric bulb एक विद्दूद बल्ब After nearly 1000 And 200 experiments लगबग 1200 अर्थात कितना हुआ 1200 बार परियोग करने के बाद चात्रों तब edition क्या किया बिद्दूद बल्ब बनाने में सफल हो गया वह अपनी मंजिल पा गया वह जिस चीज को चाहता था उसे वह कर लिया आगे देखां क्या फिर होता है बताता है कि On new year नए वर्स के दिन 1888 1888 में He and his workers वह और उसके जो वर्कर थे एडिसन इतने बड़े कार में अकेले नहीं था इसकी एक टीम थी जो उसके वर्कर थे पूट अप इलेक्ट्रिक लाइट एट हीज लेबुरेटरी बता रहा है कि अपने परियोग साला में ये बिजली का जो है प्रकास जो है वह जलाए अर्थाद बिजली का प्रकास से प्रकासित कर दिये और बता रहा है कि पीपल फ्राम आल ओबर अमेरिका केम टू सी पूरे अमेरिका से लोग देखने आए देट उस ग्रेंड सांदार लाइट मसाइट मिसोता द्रिस्ट को एडिसन हैड केफ्ट इस प्रामिस एडिसन अपना वादा अपना बचन पूरा किया था आगे देखें आन 4 सिटमबर 1882 चार सिटमबर 1882 को फार दा फर्स टाइम सबसे पहली बार दन्यू यार्ट सोन इंद ब्राइटने साफ इलेक्टिक लाइट बता रहा है नियू यार्क नगर बिजली के प्रकास से चमक उठा बिजली के प्रकास से प्रकासित हो गया चात्रों में आपको एक बहुत पुरानी बात है जब भी कोई ब्यक्ति कोई नया काम करता है तो वह उसके जोखिम से डरता है और अगर वह नया काम कर रहा है तो समाज का जो व्यक्ति होता है अन्य व्यक्ति होते हैं वह उसको डिमोरलाइज करने का काम करते हैं उसे काते हैं या नहीं कर पाओगे वह नहीं कर पाओगे लेकिन अगर उस व्यक्ति ने उन लोगों की बात सुन लिया तो वह उस काम को कभी नहीं कर पाएगा मैं थोड़ा सा टाइम लोगा एक इस्टोरी सुनाने के लिए आपको इस्टोरी मालू होगा कि कुवे में बहुत धेर सारे मेढग रहते थे कोई भी मेढग कुष कुवे से बाहर नहीं निकल पाता था कुवे में कुष समय के बाद एक मेढग का बच्चा था जब वह बड़ा हुआ तो दिवार पर चड़ने लगा उस कुवे में जितने में डखते सबने हाला करना शुरू कर दिया आवाज देना शुरू कर दिया रियाज तक हमारे इस फैमिली का हमारे समाज का कोई भी ब्यग दिस पर नहीं चलपाया तुम कैसे चलोगे नहीं चल पाओगे उतर जाओ तुमारे साथ कोई casualty हो जाएगी लेकिन वह नहीं माना और वह अंततर चड़ गया जानते हैं छात्रों क्यों चला क्यों कि वह बहरा था उनकी बात को वह सुना ही नहीं क्या कर रहे थे अगर वह उनकी बात में आगया होता तो अभी उसी कुमे में ही रहा होता आगे देखिया हैं स्टुडेंट्स बताता है कि Edson served his country during the first world war Edson ने पर्थम बिसुद्ध के समय अपने देश की सेवा किया पहला बिसुद्ध जब हुआ तो अपने देश की सेवा किया देखिये He made 40 wartime inventions उसने 40 अविस्कार किये या युद्ध के समय उसने 40 अविस्कार and or was awarded awarded बतल नमाजा गया दिया गया और मेडल एक पदक फारी सर्विस और उसकी सेवाओं के लिए उसे एक पदक भी दिया गया इन 1929, 1979 में The Silver Jubilee of Invention of Electric Bulb बिजली के बल्ब के अविस्कार की रजज़वर जुबली का मतलब होगा रज़ज़ेंती वाज सेलिबरेटेड पैसिवाइस पास्नेफिटेंस मनाई गई इन अ ग्रेंड मैनर एक सांदार तरीगे से भव रूप में मनाई गई The President of United States of America सन्युक्त राज अमेरिका की राश्रपती Received him and honored him at a big function सन्युक्त राज अमेरिका की राश्रपत ने एडिशन का सम्मान किया या उसे बुला करके उस फंक्शन में उस उत्सों में सम्मानित किये एडिशन गट अप एडिशन ख़़ा हुआ At the function, function में या एडिशन गट अप function, एडिशन फंक्शन में ख़़ा हुआ To the bank, thank धन्नवाद देने के लिए The President राश्रपत को But suddenly fell ill, लेकिन अचाननक भी मार पड़ गया छात्रों, चुकि यह जो words है, यह काफी सटे सटे लिखे रहे है To the function में राश्रपत को धन्नवाद देने के लिए ख़़ा हुआ But, but suddenly fell ill, लेकिन अचानक भी मार पड़ गया His illness became worse, उसकी भी मारी और अधिक खराब हो गई या और अधिक बनती गई, and he died on Sunday morning of 18 October 1939 और इस प्रकार से 18 October 1931 को रभी बार की सुव़ उसका देहान्त हो गया मर गया, दस इस प्रकार, इंडेड अंत हो गया इसका, the great एक महान and eventful life, एक महतपूर जीवन का फूज इसने enriched धनी बनाया था, पहुचाया था, human life, मानो जीवन के पास, and happiness और खुशिया इस प्रकार से, एक ऐसे भ्यक्ति का देहान्त हो गया, जिसने भारत के लोग, sorry पूरे दुनिया में लोगों के पास क्या पहुचाया था, खुशिया पहुचाया था He said, once एक वारवा कहा था, I will invent anything, मैं किसी भी चीज का विश्कार नहीं करूंगा I want to make people happy, मैं लोगों को प्रसंद बनाना चाहता हूँ, लोगों खुश रखना चाहता हूँ He also said, वह यह भी कहा, the world has been in dark race too long, संसार बहुत समसे अंधेरे में रहा है I would like to give to the world more laughter and more light, मैं लोगों को, मैं दुनिया के लोगों को, संसार के लोगों को, और अधिक हसी और अधिक परकास देना चाहता हूँ He kept his world, वह अपना वादा पूरा किया, his gramophone has brought us more laughter, उसका gramophone हमें अधिक हसी परदान किया And his electric lamp has given us more light, और उसका विद्दूत का बल्व, विद्दूत की परकास, विद्दूत रोशनी हमें बहुत अधिक परकास दिया Today as our country हमारे देश को and the world और दुनिया को needs जरूरत है More men, बहुत सारे व्यक्तियों की like edition जो edition की तरह से है Every boy and every girl, परतेख बालक परतेख बालिका पोस्टूर फालो is great example उसके महान उदाहन का अनुसरा करना चाहिए, edition से आपको सीखना चाहिए कि कितनी मुसीबतों को जेलने के बाद वर विदुद बल्ब और ग्रामोफोन को अंततह बना लिया तो students, आज यह आपका पाला लेशन पूरी तरह से complete हो गया अगले लेशन में हम इसका true-false देखेंगे, multiple choice question देखेंगे और जो spelling फिल्क करना होता है वह देखेंगे यदि आप हमारे चैनल पर नए है तो आपका स्वागत है आप मेरे चैनल को share कीजिए, subscribe कीजिए मिलते हैं अगले वीडियो में नए लेशन के साथ, तब तक के लिए, good bye